हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सबका। आज पढ़ने जा रहे हैं हम breathing and exchange of gases. तो breathing क्या होती है? सांस का अंदर जाना और बाहर आना। अब सांस जो अंदर जा रहा है उसमें क्या प्रेजेंट होता है? ऑक्सीजन, जो कि हमारे लिए बहुत जरूरी है। और जो सांस हम बाहर छोड़ते हैं उसमें क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है। अब respiration और breathing को काफी सारे एक ही तरह से यूज करते हैं कि हाँ जैसे breathing है वैसे ही respiration है, मतलब दोनों टर्म को इंटरचेंज करके यूज करते हैं, लेकिन ये गलत है। breathing जो है वो respiration का पहला स्टेप है। Respiration में फाइव स्टेप्स होते हैं, तो मैं बताती हूँ कौन कौन से होते हैं। पहला तो breathing ही होता है, उसके बाद होता है diffusion of gases. Diffusion of gases कहाँ होता है? एल्वियोलर मेम्ब्रेन में। अब ये एल्वियोलर मेम्ब्रेन क्या है ये भी मैं बताऊंगी, अभी थोड़ा रुको। फिर होता है transport of gases by blood, blood उसको ट्रांसपोर्ट करता है। फिर एक बार फिर डिफ्यूजन होता है, ये भी हम पढ़ेंगे आगे। फिर होता है यूटिलाइजेशन ऑफ ऑक्सीजन। ठीक है, तो ये पांच स्टेप है, इनको वन बाय वन हम पढ़ेंगे, लेकिन इनको पढ़ने से पहले हम respiratory ऑर्गन जानेंगे कि ये respiration की जो प्रोसेस है वो परफॉर्म कौन कहाँ होती है, कौन परफॉर्म करता है। ठीक है, चलिए, जो respiratory ऑर्गन है वो जो इनवर्टिब्रेट्स हैं, लोअर एनिमल्स हैं, उनमें बॉडी सरफेस से हो जाती है, और इंसेक्ट्स जो होते हैं उनमें ट्रैकियल ट्यूब्स होती है, और गिल्स भी होते हैं जो एक्वेटिक फॉर्म है, एक्वेटिक जो पानी में रहते हैं, आर्थ्रोपोड्स और मोलस्क, उनमें गिल्स से हो जाती है। लेकिन इन्हीं की जो टेरेस्ट्रियल फॉर्म है उसमें होता है exchange of gases by lungs. Lungs form होती है टेरेस्ट्रियल फॉर्म में। अब टेरेस्ट्रियल क्या है? जो जीव धरती पे रहते हैं उनको हम टेरेस्ट्रियल बोलते हैं, और एक्वेटिक जो पानी में रहते हैं। ठीक है, अब ये तो बात की हमने इनवर्टिब्रेट्स की। अब वर्टिब्रेट की बात करें, वर्टिब्रेट में फिशेस, रेप्टाइल्स, बर्ड्स, मैमल्स, इनमें लंग्स होते हैं respiration के लिए। और ह्यूमन बीइंग की अगर हम बात करें तो ह्यूमन बीइंग में वेल डेवलप्ड respiratory system होता है। शुरुआत करते हैं ह्यूमन respiratory system की। इसमें क्या होता है? ट्रैकिया होता है। ट्रैकिया के ऊपर क्या होती है? ये वाली कार्टिलेजिनस रिंग दिखाई हुई है जो कि कोलैप्सिंग नहीं होने देती, ट्रेकिया को उसी फॉर्म में बना के रखती है। ट्रेकिया का ये ऊपर वाला पोर्शन है, इसको हमने बोला है लैरिंक्स, इसको साउंड बॉक्स भी बोलते हैं, लैरिंक्स को साउंड बॉक्स भी बोलते हैं। यहाँ जो होता है वो ग्लोटिस होता है। ग्लोटिस क्या है? जो वाइंड पाइप है इसकी ओपनिंग है। ग्लोटिस को कौन कवर करके रखता है? एपिग्लोटिस। ठीक है, एपिग्लोटिस कब कवर करता है ग्लोटिस को? जब हम खाना खाते हैं, खाना वाइंड पाइप यानी ट्रैकिया में ना आए, इसके लिए क्या है, एपिग्लोटिस ग्लोटिस को कवर करके रखता है। ठीक है, ये हमारा है ट्रैकिया।
ट्रैकिया के बाद क्या होता है, जो हमारे लंग्स हैं दोनों, ये जो ट्रैकिया है दो में डिवाइड हो जाता है, ब्रोंकस में, प्राइमरी ब्रोंकस में और सेकेंडरी ब्रोंकस में। तो जो एक ब्रोंकस है वो चला जाता है लेफ्ट में और दूसरा राइट लंग में, ठीक है। आगे जाके ये बहुत बार इनका डिवीजन होता है और काफी ब्रांचिंग स्ट्रक्चर बन जाता है। ये जो लास्ट में जो स्ट्रक्चर बना है उसको हम बोलते हैं ब्रोंकियोल्स। जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर ये दिख रहा है इसको हम बोलते हैं ब्रोंकियोल्स। ब्रोंकियोल्स आगे सैक लाइक स्ट्रक्चर में डेवलप होता है, सैक लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, उसको हम बोलेंगे एल्वियोलाई। तो एल्वियोलाई वो साइट है, ये जो सैक लाइक स्ट्रक्चर बने हुए हैं ना, काफी छोटे छोटे जो दिख रहे हैं, इनको हम एल्वियोलाई बोलते हैं। और एल्वियोलाई वो जगह है जहाँ पे gases का एक्सचेंज होता है। ये वाला जो पोर्शन है डोम शेप्ड, इसको हम बोलते हैं डायफ्राम। ये वाला जो सारा पोर्शन है इसको डायफ्राम बोलते हैं। और ये जो वाला पोर्शन है, ये जो ये वाला है, ये रिब्स वाला पोर्शन दिखा रखा है, रिब्स और स्टर्नम वाला, ठीक है। आई बात समझ में? ये स्ट्रक्चर दिमाग में रखना बहुत जरूरी है क्योंकि हम breathing का मैकेनिज्म पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होता है, रिलैक्स्ड होता है, रिब्स रेज्ड होती है, तो रिब्स कहाँ है, डायफ्राम कहाँ है, ये सब अच्छे से दिमाग में रखना ताकि breathing का मैकेनिज्म पढ़ेंगे तो उसमें आसानी हो। हैं breathing का मैकेनिज्म, तो इसमें हम पढ़ेंगे इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन। इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन बताने से पहले मैं थोरेसिक कैविटी के बारे में बताना चाहती हूँ। ये जो कैविटी शो कर रखी है ये अंदर, ये है हमारी थोरेसिक कैविटी। थोरेसिक कैविटी के नीचे वाले पोर्शन में क्या प्रेजेंट है, डायफ्राम। और ये वाला पोर्शन क्या शो कर रहा है, रिब्स और स्टर्नम, जो कि मैंने अभी बताया था जब respiratory system बताया था, ह्यूमन respiratory system. इसमें ये पीछे वाला पोर्शन है, ये वर्टिब्रल कॉलम दिखा रखा है। और यहाँ से क्या दिखा रखा है कि एयर एंटर कर रही है। तो इंस्पिरेशन जब होगा तो क्या होगा, ये डायफ्राम है ये कॉन्ट्रैक्ट होगा। इसके कॉन्ट्रैक्शन से क्या होगा, ये जो वॉल्यूम है, स्पेस है जो थोरेसिक कैविटी का, वो इंक्रीज हो जाएगा। इंक्रीज होने से क्या होगा, जो यहाँ पे एयर है उसका प्रेशर कम हो जाएगा, किसके कंपैरिजन में, बाहर वाली एयर के कंपैरिजन में। तो यहाँ प्रेशर जो है वो कम है, यहाँ बाहर वाली एयर में ज़्यादा है, तो एयर कहाँ मूव करेगी, बाहर से अंदर की साइड। इससे क्या होगा, जो ये रिब्स वाला है पोर्शन, रिब्स और स्टर्नम वाला, ये भी रेज्ड हो जाएगा, ठीक है। तो ये थोरेसिक कैविटी का है ये स्पेस, ये इंक्रीज हो जाएगा। इससे क्या होगा, पल्मोनरी कैविटी वाला भी पोर्शन इंक्रीज होगा। तो इससे क्या होगा, जो एयर है बाहर से अंदर जाएगी, कहाँ जाएगी, लंग्स वाले एरिया में। तो ये होता है इंस्पिरेशन में। अब एक्सपिरेशन क्या होगा, कब होगा, जब बाहर अंदर का प्रेशर ज़्यादा होगा यहाँ जो अंदर है वो प्रेशर ज़्यादा होगा बाहर वाले के कंपैरिजन में, तो क्या होगा, एयर अंदर से बाहर जाएगी, जिसको हम बोलते हैं एक्सपिरेशन। ये कब होगा, जब डायफ्राम जो है, ये डायफ्राम वाला पोर्शन रिलैक्स्ड होगा। रिलैक्स्ड होगा तो क्या होगा, ये ऐसे ऊपर की तरफ रेज्ड हो जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, ये जो कैविटी है pulmonary cavity, thoracic cavity, thoracic cavity का डिक्रीज होगा तो पल्मोनरी कैविटी का भी डिक्रीज होगा। इससे क्या होगा, एयर बाहर जाएगी, प्रेशर यहाँ ज़्यादा होगा और बाहर कम होगा, प्रेशर ग्रेडियंट डेवलप हो जाएगा। प्रेशर ग्रेडियंट से क्या समझते हो कि एक जगह का प्रेशर कम है, दूसरी का ज़्यादा है, और प्रेशर ग्रेडियंट जहाँ प्रेशर ज़्यादा है, एयर ज़्यादा प्रेशर से कम प्रेशर की ओर जाएगी। तो ये है इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन। एक बार फिर से बता देती हूँ मैं, बाहर जो एयर है उसका प्रेशर ज़्यादा है, अंदर वाली एयर का प्रेशर कम है, तो एयर अंदर मूव करेगी। तो अंदर जो एयर मूव करेगी उसमें क्या जाएगा, ऑक्सीजन जाएगी हमारे अंदर, इसको हम बोलते हैं इंस्पिरेशन। और इसको क्या बोलते हैं, एक्सपिरेशन। इसमें डायफ्राम रिलैक्स्ड रहेगा, जो हमारे इंटरकोस्टल मसल्स हैं रिब्स और स्टर्नम वाले एरिया में, वो भी इस प्रोसेस में हेल्प करती है, ठीक है। आई बात समझ में? चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अब है respiratory वॉल्यूम्स एंड कैपेसिटीज। तो इसमें क्या है, सबसे पहले हम बात करते हैं टाइडल वॉल्यूम की। टाइडल वॉल्यूम क्या है, नॉर्मली हम जो एयर इंस्पायर और एक्सपायर कर रहे हैं उसको हम बोलेंगे टाइडल वॉल्यूम, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम पे। इसमें क्या होता है, नॉर्मली इंस्पायर करने के बाद हम जितना एडिशनल, जितना एडिशनल इंस्पायर कर सकते हैं फोर्सफुली, ऐसे सांस ज़्यादा लेके ऐसे जो इंस्पायर कर सकते हैं ना एडिशनल, उसको बोलते हैं हम इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ठीक है। नेक्स्ट है एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। जैसे इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम में हम फोर्सफुली अंदर ले थे, ले रहे थे एयर को, इसमें क्या करेंगे हम फोर्सफुली एक्सपायर करेंगे, एक्सपिरेशन शो करेंगे। एक्सपिरेशन का मतलब है एयर को बाहर निकालना, ठीक है। रेजिडुअल वॉल्यूम अब नेक्स्ट है, इसमें क्या होगा, जो air remaining in the lungs, जो एयर उसके अंदर बच जाएगी लंग्स के अंदर फोर्सफुली एक्सपिरेशन के बाद, हम फोर्सिबली, फोर्सफुली बाहर निकाल रहे हैं एयर, उसके बाद भी जो एयर लंग्स के अंदर बच जाती है उसको हम बोलेंगे रेजिडुअल वॉल्यूम। नेक्स्ट है इंस्पिरेटरी कैपेसिटी।
इंस्पिरेटरी कैपेसिटी क्या है? Total volume of air a person can inspire after a normal expiration. हमने एक्सपिरेशन की प्रोसेस होगी, सांस के थ्रू हमने एयर बाहर निकाल दी, उसके बाद भी हम जो एयर ले रहे हैं, टोटल एयर अंदर ले रहे हैं, उसको हम बोलेंगे इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। ये क्या होता है? सम होता है किसका? टाइडल वॉल्यूम का और इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम का। सेम ऐसे ही है एक्सपिरेटरी कैपेसिटी, इसमें क्या होगा? Tidal volume plus expiratory reserve volume. ठीक है, आगे नेक्स्ट चलते हैं वाइटल कैपेसिटी पे। ये क्या होता है? It is volume of air which can inhale with maximum effort और एक्सहेल विद मैक्सिमम एफर्ट। ठीक है, मैक्सिमम एफर्ट के साथ हम जितना अंदर ले सकते हैं और उतने ही मैक्सिमम एफर्ट के साथ हम जितनी बाहर निकाल सकते हैं उसको हम बोलेंगे वाइटल कैपेसिटी। इसमें कौन कौन सा इंक्लूड होता है? Inspiratory reserve volume, expiratory reserve volume और टाइडल वॉल्यूम। ठीक है, अब है फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। रेजिडुअल से रेजिडुअल तो वॉल्यूम होगा ही, इसमें साथ में कौन सा होगा? Inspiratory reserve volume. फिर है टोटल लंग कैपेसिटी। टोटल में सारा ही कुछ आ जाएगा, vital capacity plus residual volume, क्योंकि वाइटल कैपेसिटी क्या थी? इन सब का सम थी, इसमें रेजिडुअल वॉल्यूम और मिला देंगे तो क्या होगा? Total lung capacity. ये कैपेसिटीज है जो वॉल्यूम्स हैं, आपको थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, लेकिन एक दो बार आप वीडियोस देखोगे और रिवीजन करोगे तो आपको समझ आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट हम चलते हैं। हमने स्टेप्स देखे थे रेस्पिरेशन में, काफ़ी स्टेप्स थे। तो पहला था breathing, हमने breathing देख लिया, उसके बाद ये कैपेसिटीज और वॉल्यूम था टॉपिक वो देख लिया। अब नेक्स्ट स्टेप जो है वो था एक्सचेंज ऑफ gases. Gases का एक्सचेंज कैसे होता है एल्वियोलर लेवल पे। gases का एक्सचेंज जो है वो एल्वियोलर लेवल पे भी होता है और ब्लड और टिश्यूज के बीच भी होता है। तो चलिए कैसे होता है हम देखते हैं। इससे पहले कि हम एक्सचेंज देखें, हमें पार्शियल प्रेशर पता होना चाहिए, जो CO2 और O2 है उनका कौन सी जगह पे कितना पार्शियल प्रेशर है, जब तभी हम एक्सचेंज ऑफ gases को अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलिए देखते हैं। respiratory gases में हमने ले रखी है जो हम पढ़ रहे हैं, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड है। इसमें जो एटमॉस्फेरिक एयर में जो प्रेशर है, पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का वो 159 है, इसका 0.3 है। एल्वियोलाई में ये प्रेशर 10440। ब्लड में जो डीऑक्सीजनेटेड है उसमें ऑक्सीजन का लेवल कम होगा और CO2 का ज़्यादा होगा। हमें पता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड नाम से ही है, पता चल रहा है ऑक्सीजन का लेवल कम होगा और CO2 का ज़्यादा होगा। अब ऑक्सीजनेटेड ब्लड में क्या होगा? ऑक्सीजन ज़्यादा होगी और कार्बन डाइऑक्साइड कम होगा। टिश्यू की अगर बात करें तो यहाँ पे CO2 ज़्यादा होगा और ऑक्सीजन कम होगा। ऑक्सीजन कम है तो कहाँ से लेगा? ऑक्सीजनेटेड ब्लड से। कैसे लेगा चलिए देखते हैं। ये जो डायग्राम है ये शो कर रहा है एक्सचेंज ऑफ gases को। देखिए ये जो है इंस्पायर्ड एयर है, जो बाहर एयर है हम अंदर लेंगे, तो हमने अभी देखा पीछे जो मैंने वॉल्यूम्स दिखा रखे हैं कि कौन सी एयर का कहाँ कितना है, उसमें आप देख लेना, एक दो बार देखोगे याद हो जाएगा। बाहर जो एयर है उसका ज़्यादा है, अंदर वाली का कम है पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का, तो अंदर क्या आएगा, ऑक्सीजन आएगी। CO2 का यहाँ 40 है, ज़्यादा है, वहाँ 0.3 था, कम था, तो बाहर जाएगी। ठीक है, अब यहाँ जो एयर है उसमें क्या है, ऑक्सीजन ज़्यादा है, CO2 कम है, और जो ब्लड में है यहाँ वो O2 ज़्यादा है, O2 कम है, CO2 ज़्यादा है, तो इसको क्या ज़रूरत है, ब्लड को ऑक्सीजन की ज़रूरत है, ऑक्सीजन यहाँ से ले लेगा। अब ब्लड क्या है, ऑक्सीजनेटेड है। अब ये जो ब्लड है प्योर ब्लड है, ऑक्सीजनेटेड है, ये कहाँ जाएगा, heart में जाएगा, heart के थ्रू सारी बॉडी में जाएगा। ठीक है, ये रहा ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ये यहाँ से कैरी हो रहा है। तो यहाँ देखो, यहाँ फिर से डिफ्यूजन होगा, यहाँ ब्लड, ये वाला ब्लड है और ये वाला बॉडी टिश्यू है, इनके बीच डिफ्यूजन होगा। क्यों, यहाँ ब्लड में ऑक्सीजन ज्यादा है, ये किसको दे देगा, टिश्यू को दे देगा, और यहाँ से क्या ले लेगा, ऑक्सीजन ले ले, CO2 ले लेगा। CO2 अब ब्लड में ज्यादा है, ऑक्सीजन कम है, तो इस ब्लड को हम क्या बोलेंगे, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ठीक है, pulmonary artery deoxygenated blood carry करती है, ये हमें पता है, क्योंकि आर्टरीज नॉर्मली क्या करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ये एक्सेप्शन है, pulmonary artery deoxygenated blood carry करती है। और वेन्स में, वेन हमें पता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, लेकिन pulmonary vein oxygenated blood carry करती है। ठीक है, एक बार फिर से मैं समझा रही हूँ, यहाँ बाहर जो एयर है उसमें ऑक्सीजन ज़्यादा है तो अंदर आएगी, एल्वियोलर एयर में क्या होगा, फिर ऑक्सीजन ज़्यादा हो जाएगी, CO2 कम हो जाएगी। यहाँ से ऑक्सीजन कहाँ जाएगी, ब्लड में, यहाँ heart में, heart जो है सारी बॉडी में भेजेगा। यहाँ फिर क्या होगा, टिश्यू जो है ब्लड उसको दे देगा ऑक्सीजन, और CO2 यहाँ से ब्लड में आ जाएगी। अब ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ये दोबारा से यहाँ एल्वियोलाई के पास जाएगा और ये प्रोसेस रिपीट होती रहती है। इसको बोलते हैं हम एक्सचेंज ऑफ gases. उम्मीद करती हूँ आपको समझ आया होगा। ये जो वॉल्स हैं इस वाले डायग्राम में, ये दिखा रखी है एल्वियोलाई की वॉल, जो कि डिफ्यूजन के लिए फेवरेबल है। इसमें ये होता है, ये होती है एपिथेलियम की बनी, ये होती है जो कैपिलरी वाली है ये एंडोथीलियम से बनी हुई होती है, और इनके बीच में बेसमेंट मेम्ब्रेन होती है, और इसकी जो थिकनेस है वो एक मिलीमीटर से भी कम होती है, तो डिफ्यूजन अच्छे से हो जाता है। ठीक है।
अब नेक्स्ट है ट्रांसपोर्ट ऑफ gases. ट्रांसपोर्ट कैसे होता है? अब हमने इसमें देखा है कि ब्लड ट्रांसपोर्ट कर रहा है gases को, ट्रांसपोर्ट होता कैसे है वो देखेंगे। अब ट्रांसपोर्ट सबसे पहले ऑक्सीजन की बात करें तो जो 97% ऑक्सीजन है वो आरबीसी के साथ जुड़ के ट्रांसपोर्ट होती है, और जो 3% बच जाती है वो डिजोल्व स्टेट में प्लाज्मा के थ्रू ट्रांसपोर्ट होती है, ठीक है। 97% आरबीसी के थ्रू, 3% प्लाज्मा के थ्रू, ठीक है। अब ये कार्बन डाइऑक्साइड का है, इसमें 20 से 25% आरबीसी के थ्रू, 70% एज ए बाइकार्बोनेट और 7% थ्रू प्लाज्मा। तो अभी हम पहले ऑक्सीजन की बात करते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन में हीमोग्लोबिन हम पढ़ते हैं कि आरबीसी में प्रेजेंट होता है। हीमोग्लोबिन क्या है? एक रेड कलर पिगमेंट है, कहाँ प्रेजेंट होता है? आरबीसी के अंदर। और वो किससे बाइंड करता है? हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ, और उसको हम क्या बोलते हैं? ऑक्सी हीमोग्लोबिन, ठीक है। हीमोग्लोबिन किसके साथ बाइंड होगा? ऑक्सीजन के साथ ट्रांसपोर्ट करने के लिए, तो हम उसको क्या बोलेंगे? Oxy haemoglobin. मैक्सिमम 4 मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड कर सकते हैं। एक हीमोग्लोबिन के साथ कितने बाइंड कर सकते हैं ऑक्सीजन के molecule? 4 molecule of oxygen bind with each haemoglobin, ठीक है। अब जो परसेंटेज सैचुरेशन है हीमोग्लोबिन का ऑक्सीजन के साथ, कितनी हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड हो रही है, उसको अगर हम ग्राफ प्लॉट करें पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन के साथ, तो सिग्मोइड कर्व देखने को मिलता है। सिग्मोइड एस शेप्ड कर्व, इसको हम बोलते हैं ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व, ठीक है। इस कर्व को हम बोलते हैं ऑक्सीजन, ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व। अब यहाँ दिखाया हुआ है अगर पार्शियल प्रेशर CO2 का ज़्यादा है, देखो यहाँ पे अगर ये इंक्रीज हो गया, पीएच है वो कम हो गया, पीएच कम यानी H कंसंट्रेशन ज़्यादा, टेम्परेचर इंक्रीज हो गया, और तो ये कहाँ शिफ्ट हो जाएगा? राइट में शिफ्ट हो जाएगा। अगर इनसे रिवर्स है सिचुएशन, इन सबसे ये उल्टा है, रिवर्स है, तो कर्व कहाँ पे शिफ्ट होगा? लेफ्ट में। ये है ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व, लेफ्ट में कब शिफ्ट होगा और राइट में कब शिफ्ट होगा, यानी एग्जाम्स में आ जाए कौन कौन से फैक्टर इसको इफेक्ट करते हैं, तो temperature, carbon dioxide, pH, oxygen, ये सब टेम्परेचर इसको अफेक्ट करते हैं। ये था ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन। अब हम देखते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। जो कार्बन डाइऑक्साइड हीमोग्लोबिन के साथ बाउंड होकर ट्रांसपोर्ट होती है वो 20 से 25% होती है, और 70% है वो बाइकार्बोनेट से होती है, और जो 7% बच जाती है वो होती है एज ए Dissolve state in by plasma. ठीक है, तो जैसे हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन बाइंड हो रही थी, वैसे कार्बन डाइऑक्साइड बाइंड होगी। वहाँ हम उसको ऑक्सीजन ऑक्सी हीमोग्लोबिन बोल रहे थे, यहाँ हम बोलेंगे इसको कार्बामिना हीमोग्लोबिन। ठीक है, अब देखते हैं बाइकार्बोनेट से कैसे होता है। यहाँ क्या होता है, जब आरबीसी में और प्लाज्मा में जो कार्बन डाइऑक्साइड है कहाँ से आती है, ये बॉडी टिश्यू जो रिलीज करता है, ये क्या करती है, वाटर के साथ मिक्स हो जाती है और क्या बनाती है, एच टू सी ओ थ्री, ये टूट जाता है एच आयन में और बाइकार्बोनेट आयन में। सेम यही प्रोसेस होती है आरबीसी के अंदर भी, ये बनता है फिर ये टूट जाता है। अब ये जो बना है इसमें एंजाइम कौन सा हेल्प करता है, कार्बोनिक अनहाइड्रेस। ठीक है, अब ये जो बना है इसमें ये बाहर चला जाता है बाइकार्बोनेट। इससे क्या होता है, आयनिक बैलेंस डिस्टर्ब हो जाता है। इससे क्या होता है, क्लोराइड आयन शिफ्ट करता है आरबीसी के अंदर। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं, अम, क्लोराइड शिफ्ट और हैमबर्गर फिनोमिना। ठीक है, ये है बाइकार्बोनेट द्वारा इसका ट्रांसपोर्ट। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ आया होगा। फिर है रेगुलेशन ऑफ respiration. Respiration का रेगुलेशन कैसे होता है, जो हमारा न्यूरल सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है, वो उसके थ्रू इसका respiration होता है। वहाँ पे एक ऑर्गन होता है जिसको हम बोलते हैं मेडुला ओब्लोंगेटा, वो उसको कंट्रोल करके रखता है। जब भी, अ, अल्टर करता है हमारा respiratory रेट, तो उसको, उसको ठीक, अ, बॉडी की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कौन कंट्रोल करता है, मेडुला ओब्लोंगेटा। ठीक है, एक और सिग्नल होता है न्यूमोटैक्सिक सेंटर, जो पोन्स वाले रीजन में प्रेजेंट होता है, वो भी क्या करता है, इंस्पिरेशन जो रेट है उसको रिड्यूस करता है, क्योंकि ज़्यादा इंस्पिरेशन हो जाएगा वो भी दिक्कत करेगा। तो इन सब चीज़ों को कंट्रोल कौन करता है, मेडुला ओब्लोंगेटा। और इसमें रि-, उम, पोन्स वाले रीजन में जो respiratory सेंटर प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, रिदम सेंटर के बीच साइड, साइड में प्रेजेंट होता है, स-, उसके पास में कीमोसेंसिटिव एरिया, वो केमिकल्स को सेंस करता है, जैसे सी ओ टू और हाइड्रोजन आयन ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो उनको एलिमिनेट करने में हेल्प करता है। ठीक है, आया समझ। अब है डिसऑर्डर ऑफ respiratory system, इससे रिलेटेड डिसऑर्डर कौन कौन से हैं। अस्थमा है, अस्थमा में क्या होता है कि विजिंग होती है। विजिंग क्या होता है कि जब सांस लेते हैं तो तेज तेज आवाज आती है। वो क्यों आती है, due to inflammation of bronchi और ब्रोंक्यूल्स, उनमें इन्फ्लेमेशन हो जाता है, सूजन हो जाती है। फिर नेक्स्ट है एम्फाइसीमा। ये क्या है, क्रोनिक डिसऑर्डर है। क्यों है, क्योंकि जो एल्वियोलाई की वाल है जहाँ पे एक्सचेंज होता है वही डैमेज हो जाती है, तो respiratory सरफेस डिक्रीज हो जाता है। ये मेनली होता क्यों है, सिगरेट स्मोकिंग के द्वारा होता है। ठीक है, ऑक्यूपेशनल respiratory डिसऑर्डर, नाम से ही पता चल रहा है ऑक्यूपेशन।
जो वर्कर्स होते हैं जो इंडस्ट्रीज़ में काम करते हैं, स्टोन ब्रेकिंग और ग्राइंडिंग इंडस्ट्रीज़ में, उनमें क्या होता है, जो, अ, डस्ट पार्टिकल है वो अंदर चले जाते हैं, डिफेंस मैकेनिज्म काम नहीं कर पाता। तो क्या होता है कि उसमें फाइब्रोसिस हो जाता है। फाइब्रोसिस क्या है, अ, जो इन्फ्लेमेशन हो जाता है फाइब्रस टिश्यू का। ये इससे क्या होता है कि लंग्स डैमेज हो जाते हैं। लंग्स डैमेज होंगे तो पता है रेस्पिरेशन में कितने हेल्पफुल है लंग्स। तो इन जो है ये जो वर्कर्स हैं इनको मास्क पहनने चाहिए प्रोटेक्टिव, ताकि वो अपने रेस्पिरेशन को अच्छे से परफॉर्म कर सके। ये था हमारा respiratory system, आपको समझ आया होगा। अ, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.